नमस्कार दोस्तों, बिहार anganwadi में जो है सेविका सहायिका की जो नई भर्ती है वहां पे शुरू की जा रही है और ऐसे में जो है अलग अलग जिलों की तरफ से जो आप लोग का नोटिस है वहां पे जारी किया गया है। अलग अलग जिलों में जो है अलग अलग समय पे आप लोग का जो सेविका सहायिका की बहाली है वो यहाँ पे होने वाली है। फिलहाल दोस्तों कुछ जिलों में आप लोग का बहाली शुरू हो चुका है, कुछ जिलों का आप लोग का जो नोटिस है वहाँ पे जारी हो चुका है, तो वो मैं आप लोग वहाँ पे दिखाने वाला हूँ और किस तरीके से आपको अपने जिले का जो है सेविका सहायिका बहाली का डिटेल देखना है वो मैं आप लोग वहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप जो है पूरा जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आप लोग को एक सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि और भी जो लोग होंगे उनको वहाँ पर जानकारी मिल पाएगा और हम आपके लिए इसी तरीके की जो अच्छी अच्छी वीडियो है वो हमेशा लाते रहेंगे। चलिए मैं आप लोग वहाँ पे दिखाता हूँ किस तरीके से अभी जो है फिलहाल सेविका सहायिका की बहाली आई हुई है और आपको जो है अपने जिले का किस तरीके से यहाँ पे देखना है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे अभी जो फिलहाल बहाली आया हुआ है वो ईस्ट चंपारण मोतिहारी की तरफ से यहाँ पे निकल के आया हुआ है और यहाँ पे आप जो है ईस्ट चंपारण की वेबसाइट पे आइएगा, नोटिस का जो ऑप्शन है इस पे आइएगा, रिक्रूटमेंट पे आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। Information regarding vacant seat of anganwadi sevika sahayika. तो यहाँ पे फाइल पे आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस तरीके से नोटिस आप लोग यहाँ पे ओपन हो जाएगा। मैंने नोटिस यहाँ पे ओपन कर रखा है और यहाँ पे देखिए पूरा जानकारी आप लोग का दिया हुआ है कि कहाँ पे जो है कितना पद आप लोग यहाँ पे रखा गया है, पूरा आप लोग का जो डिटेल है वहाँ पे देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले परियोजना का नाम, उसके बाद पंचायत का नाम आप लोग को देखने को मिल जाएगा, वार्ड नंबर आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो आप लोग वहाँ पे केंद्र है यानी कि जो anganwadi केंद्र है उसका नाम देखने को मिल जाएगा, सेविका का कितना पद है, सहायिका का कितना पद है वो आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आरक्षण कोटि यानी कौन लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, मान लीजिए अनारक्षित है तो कोई भी लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, यहाँ पे पिछड़ा वर्ग है तो पिछड़ा वर्ग के जो भी यहाँ पे लोग होंगे वो यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आम सभा का स्थान बताया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि जब आप लोग यहाँ पे सिलेक्शन होगा तो जो आम सभा आप लोग का लगता है, आम सभा के माध्यम से ही सिलेक्शन होता है, तो आम सभा जो लगने वाला है वो कहाँ लगेगा उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है। तो इस तरीके से आप लोग का पूरा जो लिस्ट है वहां पे आया हुआ है। अगर आप मोतिहारी जिले से आते हैं तो लगभग हर एक गांव में जो आप लोग का बहाली है वहां पे शुरू किया गया है, या तो सेविका का बहाली है या फिर सहायिका का बहाली है, दोनों में से किसी ना किसी पद के लिए आप लोग का जो बहाली है वहां पे शुरू किया गया है और पूरा लिस्ट आप लोग वहां पे देखने को मिल जाएगा। पूरा जो है आप लोग का लगभग उनतीस पेज का लिस्ट है, हर एक गाँव हर एक वार्ड में जो आप लोग का बहाली है वो यहाँ पे निकल के आया हुआ है। यहाँ पे देखिए जानकारी दिया हुआ है कि निदेशक आईसीडीएस निदेशालय बिहार Patna के पत्रांक दिनांक चौबीस नौ दो हज़ार चौबीस के आलोक में anganwadi sevika sahayika के रिक्त पदों को भरने हेतु चयन कार्य शीघ्र पूर्ण करने का आदेश प्राप्त है। साथ ही उप निदेशक आईसीडीएस निदेशालय का पत्रांक यहाँ पे पत्रांक संख्या है सत्ताईस नौ दो हज़ार चौबीस के द्वारा निर्देशित किया गया है कि anganwadi sevika sahayika के पद पर चयन प्रक्रिया समयबद्ध चरणबद्ध रूप से निर्धारित समय सीमा के आलोक में नियमानुसार चयन प्रक्रिया संपन्न की जाए। प्राप्त आदेश के आलोक में सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी द्वारा परियोजना अंतर्गत रिक्त पदों सेविका सहायिका के रिक्त पदों की विवरण उपलब्ध कराई गई है जो निम्बत है। तो इस तरीके से आप लोग का पूरा जो रिक्तियां हैं वहाँ पे जारी किया गया है और इतने पद पे आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे होने वाला है। टोटल जो आप लोग का पद है वो मैं आप लोग वहाँ पे दिखाता हूँ कि कितना पद पे आप लोग वहाँ पे बहाली होने वाला है। तो नीचे हम करेंगे इसमें और यहाँ पे देखिए टोटल जो आप लोग का पद रखा गया है वो आप लोग का जो है दो सौ सत्रह यहाँ पे जो है सेविका के लिए और सहायिका के लिए सात सौ इक्यानवे पद पे आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे होने वाला है। तो टोटल इतना जो आप लोग का बहाली है वहाँ पे होने वाला है। आप जिसके लिए भी आवेदन करना चाहते हैं अपने हिसाब से यहाँ पे देख लीजिएगा, आप लोग वहाँ पे जानकारी मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों कि ये जो आप लोग का बहाली है इसमें आप लोग का योग्यता क्या होता है, यानी कि सेविका सहायिका की बहाली के लिए कौन कौन लोग आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले सेविका सहायिका का बहाली के लिए वही लोग यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे जो जिस वार्ड में रहते हैं वही वार्ड में अपना जो आवेदन है वहाँ पे कर पाएंगे और साथ में मैट्रिक इंटर पास जो है यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। तो अगर आप सेविका के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो, तो कम से कम आप लोग का जो यहाँ पे क्वालिफिकेशन है वो इंटर पास होना चाहिए। अगर आप सहायिका के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो कम से कम आपको जो है यहाँ पे मैट्रिक पास है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाइएगा। तो मैट्रिक इंटर पास यहाँ पे जो लोग हैं वहाँ पे आवेदन कर पाएंगे और इसमें सिर्फ महिलाएं ही आवेदन कर सकती हैं, इस बात का आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो अगर आपके वार्ड में यहाँ पे बहाली आया हुआ है तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, साथ में महिला यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पे जो है मैट्रिक इंटर पास जो भी महिलाएं हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो ये जो है आप लोग का योग्यता होता है। अब बात करते हैं कि आपको देखना किस तरीके से है कि आपके जिले में बहाली आई हुई है या फिर नहीं आई हुई है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, मान लीजिए जिस भी जिले से आप आते हैं उस जिले का नाम आप लोग वहाँ पे लिखना है गूगल में और जाकर एनआईसी आप लोग को लिखना है। तो आपको अपने जिले का जो वेबसाइट है वहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो जाएगा और हर एक जिले का जो वेबसाइट है वो लगभग जो है सेम तरीके से ओपन होता है। तो यहाँ पे नोटिस का जो ऑप्शन है वो मिलेगा, इस पर आपको आना है, रिक्रूटमेंट पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा और अगर बहाली आया हुआ रहेगा तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप लोग को एक नोटिस देखने को मिलता है regarding employment on the post of female supervisor for anganwadi sevika on contract basis. तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो बहाली है वहाँ पे आया हुआ है एक anganwadi में, तो इसका भी आप लोग को नोटिस यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो जिस भी जिले से आते हैं, मान लीजिए कोई और जिला आप लोग को यहाँ पे लिखना है, मान लीजिए शिवहर का देखना है तो शिवहर यहाँ पे हम जो है लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए शिवहर एनआईसी हमने लिखा, कुछ इस तरीके से आप लोग का आ जाएगा। यहाँ पे अपना जो जिला का लिंक है उस पर आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन होगा, सेम आप लोग का ओपन होगा। आपको नोटिस का जो ऑप्शन है इस पे आना है, रिक्रूटमेंट पे आपको जो है क्लिक करना है। अगर बहाली आया हुआ रहेगा तो यहाँ पे भी देखिए आप लोग का anganwadi सेंटर लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे भी जो है एक लिस्ट आप लोग का आया हुआ है, रिवाइज लिस्ट, यानी कि कौन कौन सा वार्ड है जिसमें कि नया anganwadi केंद्र खुला है, तो उसका आप लोग को पूरा लिस्ट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप जिस भी जिले से आते हैं अपने जिले का नाम जो है आप लोग यहाँ पे लिखिएगा। लिखने के बाद यहाँ पे एनआईसी लिखिएगा, आप लोग को वेबसाइट का लिंक मिलेगा और अपना जो है चेक कर पाइएगा। तो इस तरीके से पूरा आप लोग का प्रक्रिया रहने वाला है। अगर आपको अपने जिले का बहाली देखना है तो इस तरीके से देख सकते हैं। और फिलहाल जो है मोतिहारी में आप लोग का बहाली आया हुआ है। अगर आपको जो है इसके लिए आवेदन करना है तो आप एक बार जो है अपने प्रखंड स्तर पर जो है पता कर लीजिए कि आप लोग का जो आवेदन है वो कब से कब तक होगा और वहीं पे आप लोग को जो फॉर्म है वो देखने को मिल जाएगा। अगर आप प्रखंड लेवल पर नहीं जाना चाहते हैं तो आपके गाँव के जो भी जनप्रतिनिधि होंगे, मान लीजिए वार्ड हो गए या फिर सरपंच हो गए, मुखिया हो गए, उनमें से किसी एक से आप बात कर लीजिए, आपको जानकारी मिल जाएगा। तो इस तरीके से बहाली निकल के आया हुआ है। अब एक चीज का आप ध्यान रखिएगा कि अलग अलग समय में अलग अलग जिलों में आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे आता है, तो अलग अलग जो आप लोग का नोटिस होगा, अलग अलग जो डेट होगा वो आप लोग वहाँ पे जारी होगा। तो आप लोग वहाँ पे ध्यान देते रहना पड़ेगा कि आपके जिले में कब बहाली आता है। जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि एक दो जिले में आप लोग का बहाली आया हुआ है, बाकी धीरे धीरे करके जो है हर एक जिले में आप लोग का जो बहाली है वहाँ पे शुरू होने वाला है। तो इस तरीके से सूचना यहाँ पे निकल के आया हुआ है, मैंने आपको वहाँ पे जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।